हो गई। नमस्कार दोस्तों, मैथ्स की इस क्लास में प्रॉब्लम्स ऑन एजेस हमने पहली क्लास में किया था। इस क्लास में भी प्रॉब्लम्स ऑन एजेस हम अभी करेंगे इसके ऊपर। एजेस के इन क्वेश्चन में हम लोगों ने क्वेश्चन किए थे दो टाइप के। दो टाइप के इन क्वेश्चनों में हम लोगों ने <clears throat> देखा था जब एक रेशियो दे रखा हो और जब दो रेशियो दे रखे हो। इससे पहले हम लोगों ने कई क्लासेस ली, उसके ऊपर हमने रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाला सेक्शन किया था। रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाले चैप्टर में कुछ लोगों ने भेजा था, भाई कुछ प्रॉब्लम्स हैं, अगर आप लोगों के पास कोई नोट्स हैं, किताब है, या आप लोग जो है चाह रहे हैं इसके ऊपर कुछ डिस्कशन रेशियो एंड प्रोपोर्शन पर, तो आज मैं मूड में था कि थोड़ी सी क्लास लंबी लें और रेशियो एंड प्रोपोर्शन पर जो भी आप लोगों की क्वेरीज रह गई हैं, कोई डाउट रह गया है, कोई बात समझ में नहीं आ पाई है, तो आप उन क्वेश्चंस को मेरे से आप पूछ सकते हैं। मैथ्स की क्लास है ये, मैथ्स की क्लास में रेशियो एंड प्रोपोर्शन और एजेस, इनमें आपकी जो भी प्रॉब्लम है उन प्रॉब्लम्स को हम यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। कोई भी आपको जो है क्वेरी रहती है, आप हमारे इस नंबर पर nine eight one two zero zero nine six nine six इस नंबर पर आप कॉल करके हमारे से कोई भी जानकारी ले सकते हैं। ये head office Sonipat ICS coaching centre का नंबर है। मैथ बुक बताओ, देखिए मैथ बुक बहुत सारी जो भी आपके पास अवेलेबल है ना, तो वो मैथ बुक अच्छी है। अब मैथ बुक में मैं कौन सी बुक कहूँगा तो बाकी किताब क्या अच्छी नहीं है। आप जो है कोई भी किताब लेंगे तो वो किताब लेकर के पढ़ेंगे तो जो है आपको अच्छा लगेगा। अगर आपके आसपास हमारा कोचिंग सेंटर है तो वहाँ से नोट्स आप ले जा सकते हैं, नोट्स ले जा करके वहाँ पर आप जो है देख सकते हैं। वीडियो नहीं आ रही है बता रहे हैं, वीडियो तो आ रही है। वीडियो में या साउंड में कोई प्रॉब्लम है तो आप बताएँ।
चलिए thank you very much पढ़ते हैं। रेशो एंड प्रोपोर्शन दोनों चीज़ें आ रही हैं। चलिए, जिसकी प्रॉब्लम है वही वो देखे अपने लेवल पर। हम क्वेश्चंस को करते हैं, आप सभी लोग जुड़ गए हैं। एक बार फिर से आप लोगों का इस क्लास में स्वागत है। हम लोग पहले एजेस वाले क्वेश्चन करते हैं। Problems on ages problems on ages के ऊपर मैं कुछ क्वेश्चन आपसे बात करना चाह रहा हूँ। देखिए, सभी कमेंट्स को पढ़ पाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। ये बहुत ऊपर तो बहुत स्पीड से जाते जा रहे हैं। प्रॉब्लम्स ऑन एजेस में दो तीन क्वेश्चन जो मैं करना चाह रहा हूँ, वो ये क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन करते हैं डिस्कस। अरुण और दीपक की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है। Ratio of ages of Arun and Deepak is four ratio three. छह वर्ष बाद अरुण की आयु 26 वर्ष हो जाएगी। छह वर्ष बाद का मतलब प्लस सिक्स। अगर बाद लेना होता तो प्लस सिक्स लेंगे, पहले लेना होता तो माइनस सिक्स लेंगे। आज की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है, छह वर्ष बाद छब्बीस हो जाएगा। अगर इसमें से छह घटा दे तो आज के टाइम पर उसकी उम्र है बीस। चार अगर बीस को दिखा रहा है, चार पंजे बीस तो तीन पंजे पंद्रह, थ्री फाइव फिफ्टीन दीपक की प्रेजेंट एज हो जाएगी। यही सवाल में पूछा गया था कि अरुण की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात तीन है, छह वर्ष बाद इनकी आयु 26 वर्ष हो जाती है। 26 वर्ष छह बाद है तो अब 20 है। 20 अगर चार को रिप्रेजेंट करता है तो तीन पंद्रह को रिप्रेजेंट करेगा। दीपक की वर्तमान आयु 15 इयर्स। इस प्रकार के दो तीन क्वेश्चन इसके अंदर हैं। सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात पांच है। गीता दस वर्ष बाद तीस वर्ष की होगी। अब दस वर्ष बाद तीस की होगी तो अब ये हो गई बीस की, पांच बीस को दिखा रहा है, चार गुना हो गया तो तीन बारह को दिखाएगा। सीता की वर्तमान आयु बारह वर्ष है। इस प्रकार से आगे और पीछे वाले क्वेश्चन इसके अंदर होते हैं। दो क्वेश्चन अक्सर जो है क्लास में बच्चों की प्रॉब्लम रहती है, वे क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूं, इनको ध्यान से करेंगे तो बहुत अच्छा आपको एहसास होगा।
इसमें लिखा है ए और बी दो मित्र हैं, A and B are two friends. A B दो मित्र हैं। बी की आयु ए की आयु से दो वर्ष कम है। Age of B is less than age age by two years. अगर मैं बी की आयु एक्स मानूं तो इसकी एक्स प्लस टू माननी पड़ेगी। यहाँ से A's father age is twice of A, A के पिता डी की उम्र ए की उम्र की दुगनी है, तो यहाँ पर ट्वाइस करना पड़ेगा x plus two. And B's age is twice of her sister C's age. इसकी बी की आयु जो है ये दुगनी है सी की आयु से, तो सी की आयु इसकी आधी लेनी पड़ेगी एक्स बाई टू। और यहाँ पर इन दोनों की आयु का जो डिफरेंस दे रखा है x plus two into two minus x by two, it is forty years, चालीस साल दे रखा है। इस सवाल में एज किसी की भी पूछ सकता है चारों में से। हमारे पास एक ये इक्वेशन बन गई। इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए बहुत सारे बच्चों को बड़ी दिक्कत रहती है। जब कभी भी फ्रैक्शन इसके अंदर आएगा तो फ्रैक्शन के अंदर उतने से गुना कर लेना चाहिए। अगर हम पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई बाई टू करते हैं तो ये टू खत्म हो जाएगा यहाँ पर। It will be four into x plus two, two पहले था, टू से और मल्टीप्लाई हो गया, माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो x and it is eighty. इसको ब्रैकेट को खोलेंगे, it is four x plus eight minus x equal to eighty. Eight को हम यहाँ से इधर ले जाएँ और फोर एक्स माइनस एक्स करें तो it is three x equal to seventy two and x equal to twenty four. ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ये दो ज्यादा ट्वेंटी सिक्स, ये इसका डबल फिफ्टी टू, ये इसका आधा बारह और इनका डिफरेंस करेंगे तो फोर्टी। इतना काम ट्राई ऑप्शन पर होता है अगर हमें ट्राई ऑप्शन से करना हो तो। जिसकी भी उम्र दे रखी हो यहाँ पर फिट कर लेंगे और यहाँ पर फिट करने के बाद ये सवाल आप लोग बड़ी इजीली जो है सॉल्व कर पाएँगे। अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो एक बार और मेरे से पूछ सकते हैं। इसको मैं रिपीट करूँ।
आ गया। नहीं आ पाए तो सवाल को दोबारा से आप कर सकते हैं। और जिन क्वेश्चंस को मैंने ये फिर से किया है, इन क्वेश्चंस के ऊपर हम दोबारा से जो है ना पीडीएफ में इसके ऊपर लगा दूँगा। दो तीन दिन से हम लोग जो है नहीं कर पाए थे इन जो है किन्हीं पर्सनल रीजंस की वजह से, इसको हम दोबारा से कंटिन्यू रखेंगे। इसको दोबारा रिपीट करके देख लेना, नहीं आए तो मैं फिर से जो है आप लोगों से बात करूँगा कि जितने भी क्वेश्चंस हैं अब तक जो हमने करवाए वो नहीं आए हैं, उन सभी को मैं रिपीट करवा दूँगा। रिपीट करना एक मिनट लगेगा। ए और बी दो मित्र हैं, बी की आयु ए की आयु से दो वर्ष कम है, तो इसको मैं मानूँगा यहाँ पर एक्स, इसको एक्स प्लस टू। ए के पिता है डी, इनकी आयु ए की उम्र की दुगनी, तो two into x plus two. B की बहन है सी, सी की आयु उसकी आधी क्योंकि बी की डबल है, it is x by two, और इनका अंतर दे रखा फोर्टी ईयर्स। दो से मल्टीप्लाई किया मैंने, four into x plus two minus x equal to eighty, सारे को दो से गुणा कर दिया, four x minus eight minus x equal to plus था यहाँ पर एट्टी, ये इधर आके हो जाएगा माइनस, और इसमें से माइनस करेंगे three x equal to seventy two and x equal to twenty four, ये ट्वेंटी फोर है, ये इसका आधा बारह, ये दो ज्यादा छब्बीस, ये इसका डबल बावन, और बावन में से बारह गया चालीस, जो इसने बात रखी थी वो सारी की सारी सेटिस्फाई हो रही है। इस प्रकार से हम ट्राई ऑप्शन भी कर सकते हैं। एक क्वेश्चन और देखते हैं। दो प्रकार के क्वेश्चन देखे थे हमने, दोनों टाइप का एक एक क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन में ये कहे कि ए और बी की आयु का अनुपात, ए और बी की आयु का अनुपात सात अनुपात पांच है, इन दोनों की आयु का जोड़ साठ वर्ष है, तो इनका अनुपातिक जोड़ करेंगे बारह, बारह से इसको भाग करेंगे पांच, पांच से सात को गुणा करेंगे पैंतीस, और पांच से पांच को गुणा करेंगे पच्चीस। ये कहता दस वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात, तो दस साल पहले ये हो जाएगा पच्चीस और दस साल पहले ये हो जाएगा पंद्रह, तब उस टाइम पर इनकी आयु का अनुपात हो जाएगा पांच अनुपात तीन। इस प्रकार से कुछ बाद या कुछ पहले पूछ सकता है, पहले पूछेगा तो माइनस कर देंगे और बाद में पूछेगा तो ऐड कर देंगे।
दूसरा मैं इसके ऊपर जो है ट्राई ऑप्शन से ही बताया था अभी। दूसरा टाइप का क्वेश्चन मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ कि age of Ram is half then his father's age. जैसे राम है और राम के फादर हैं, इनकी आयु इसकी आधी है तो इसको x मानेंगे, इसको दो x मानेंगे। अगली बात इन्होंने कही बिफोर ट्वेंटी इयर्स, बीस साल पहले, तो इसकी एज हो गई माइनस बीस, इसकी हो गई माइनस बीस, सिक्स टाइम्स छह गुना, तो यहाँ रेशियो बनाएँगे, बराबर लिखेंगे एक अनुपात छह, ऐसा लिख सकते हैं। इसको ना लिखना हो तो हम यहाँ पर सीधा इंटू सिक्स लिख लेंगे, यहाँ पर छह से गुणा करेंगे तो six x minus one twenty equal to two x minus twenty, और इसमें से इसको घटाएँगे, ये यहाँ जाके माइनस होके फोर एक्स और ये इधर आके प्लस हो जाएगा equal to hundred, one twenty minus twenty हो जाएगा and x will be twenty five. यहाँ पर अगर राम की आयु दी होती तो 25 जहाँ होगा, उसके पिता की आयु 50 मानेंगे। यहाँ इसमें से 20 साल पहले 5 और 20 साल पहले 30, एक अनुपात छह, उस टाइम पर एक अनुपात दो, <clears throat> माइनस बीस माइनस बीस। ट्राई ऑप्शन से इस प्रकार से सवाल हो जाएगा। अगर आप इसको चाहें तो मैं इसको बिल्कुल हटा करके ट्राई ऑप्शन के तरीके से सवाल दे सकता हूँ तुम्हें। राम की आयु उसके पिता की आयु की आधी है, और राम की बात पूछे फिर तो राम की आयु 25, उसके पिता की 50, 20 साल पहले माई ये 5 हो गया, 20 साल पहले ये 30 हो गया, ये 6 गुना है। ट्राई ऑप्शन में हमेशा सवाल जल्दी होगा, लेकिन ट्राई ऑप्शन तब करना जब आप इससे पहले कर चुके हो। ये 400 500 क्या लिख रहे हो भाई, 300। छह फादर के साथ क्यों नहीं मल्टीप्लाई हुआ? क्योंकि पुत्र की आयु का छह गुना है। एक लाइन होती है आठ, चार का दुगना है तो चार के साथ दो गुना हुआ ना। अगर मैं लिखूं बारह, चार का तीन गुना है तो चार गुना तीन, तीन इसके साथ गुना होगा, इसके साथ थोड़े ही। पिता की आयु पुत्र की आयु की छह गुणी है तो पुत्र की आयु का छह गुना था। एजेस वाले क्वेश्चन आप कोई भी करेंगे तो इन बातों के ऊपर हो जाएगा। एक क्लास मैंने पहले दी थी और एक क्लास ये, इन दोनों क्लासेस के ऊपर आप इन सवालों को कर पाएँगे। इस वीडियो को आप दोबारा देखना, पहली देखना फिर दूसरी देखना, और ये दोनों वीडियो आप तब देखना, उससे पहले रेशियो वाले जो चैप्टर को करना, क्योंकि मैंने ये क्लास तब दी थी जब आपको रेशियो वाले क्वेश्चन आते हों। रेशियो वाले क्वेश्चन सभी चीजों को आप बिल्कुल शुरुआत से करना। <clears throat> Class one, class two, class three, class four, इस तरीके से, और उसके बाद रेशियो। आप इन क्वेश्चंस को करेंगे तो आपको ये दोनों चैप्टर कंप्लीट हो जाएँगे। कोई भी क्वेश्चन आपका किसी भी किताब से नहीं अटकेगा। अगर अटकता है तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दूँगा, जो स्पेशल यूट्यूब के क्लासेस के लिए रहेगा, फेसबुक की क्लासेस के लिए रहेगा, और उसको मैं फेसबुक की क्लास से आधा घंटा पहले और फेसबुक की क्लास के आधा घंटे बाद तक उसको ऑन रखूँगा। आपकी जो भी कमेंट्स, क्वेरी या कुछ भी सजेशंस हैं आप उसमें हमें दे सकते हैं। आपके सजेशंस पर हम जरूर काम करेंगे। रेशियो एंड प्रोपोर्शन पर अगर आप लोगों को जो है जरूरत है, मेरे पास कई मैसेज आए थे, कुछ लोगों के पास मेरा नंबर होगा, तो उन्होंने कहा था आप ये क्लासेस और आप जो है करवा दीजिए। 21 नंबर क्वेश्चन आपने पूछा, चैप्टर कौन सा, एजेस वाला या रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाला? साइंस की क्लास की हम लोगों की तैयारी चल रही है, हम बहुत जल्दी साइंस की क्लासेस करवाएँगे, रीजनिंग की क्लास हम जल्दी करवाएँगे। फोन अटेंड भैया देखिए 24 घंटे अब जैसे क्लास में हूं तो यहाँ क्लास में होने के बावजूद 5 बार फोन आ लिया, तो अब इस टाइम पर क्लास कैसे फोन उठाएँगे हम लोग, हर टाइम पर जो है ये नहीं करवा पाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग करेंगे एलिगेशन मिक्सचर वाला, जो मिश्रण वाले क्वेश्चन होते हैं। एजीज वाले में 31 नंबर क्वेश्चन आपने मुझे बताया, ये बदल दिए मेरे ख्याल से नंबर, अब पुराना नहीं नोट्स। भाई मेरे पास आज है ना नए नोट्स हैं, इसमें जो 31 नंबर क्वेश्चन है इसको मैं करवा देता हूं। 10 वर्ष पूर्व ए की आयु बी की आयु की आधी थी। Before 10 years A's age was half of the B's age. उनकी वर्तमान आयु का अनुपात एक अनुपात तीन है। 10 साल पहले ए बी, ये सवाल गलत है, एक अनुपात तीन होना चाहिए था पहले और बाद में होना चाहिए था एक अनुपात दो है। 10 वर्ष पहले तो यहां एक्स और दो एक्स बनेगा, माइनस दस माइनस दस। अब तीन गुना है तो देखो ये छोटा है, छोटे को तीन से गुना करेंगे। जो अभी थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि फादर की एज को छह से गुना क्यों नहीं किया, यहां पर हमें छोटे को गुना करना पड़ता है। अब हम यहां गुना करेंगे, it is three x minus thirty equal to two x minus ten, it will be x. यहां पर इसको ले आएँगे और ये यहां पर प्लस हो जाएगा ट्वेंटी, तो ये यहां पर हो जाएगा जो x था it is twenty and it is forty. दस वर्ष पहले, दस वर्ष बाद ये कितना हो जाएगा, <clears throat> दस वर्ष पहले ये हो जाएगा दस और ये हो जाएगा तीस। आज के टाइम पर इनका रेशो है एक अनुपात दो, दस साल पहले इनका अनुपात था एक अनुपात तीन, दोनों बातें बिल्कुल सही।
भाई, आप लोग जो है ना कोई भी बुक लें और कोई भी आप क्वेश्चन करवाएँ। भाई, मैंने कब रिप्लाई नहीं किया? मैं बहुत रिप्लाई करता हूँ। इससे ज़्यादा तो अब जो है बताइए, मैं कितना और करूँ? पुराने नोट्स मिले। भाई, आज जो है ना नोट्स नहीं मिल पाए पुराने जो आप लोगों के पास होंगे। आप उन नोट्स में से आप कर लीजिए और कल मैं क्लास लेता हूँ, फिर उस क्लास के अंदर में जो ना सारे का सारा मैं करवाता हूँ। मिस्टर बामन लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर 87 और 88 है, नवीन सैनी 87 और 88 है। आ, ये मेरे ख्याल से मिक्सचर के क्वेश्चन थे रेशियो एंड प्रोपोर्शन में। ये वे सवाल थे जिसमें 16 लीटर मिश्रण निकाला था और 16 लीटर मिश्रण पानी डाला था। 87 और 88 एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात तीन है। अगर यही है तो आप जो है एक बार थम्स अप कर दीजिए। एक मिश्रण दे रखा, मिश्रण, मिक्सचर। ये मिश्रण है दूध और पानी का। ये पाँच अनुपात तीन है। सोलह लीटर मिश्रण निकाल लिया गया। सोलह लीटर मिश्रण निकाला गया और सोलह लीटर पानी डाला गया। तो ये अनुपात बन गया तीन अनुपात पाँच। शुरुआत में पानी कितना था या शुरुआत में दूध कितना था, ये क्वेश्चन इस प्रकार से आता है। भाई, हमारे नोट्स कहाँ मिलेंगे? हमारी जो ना ब्रांचेस बहुत सारी हैं, तीस चालीस ब्रांचेस हैं, चालीस पैंतालीस ब्रांचेस हैं तो वहाँ पर हर एक ब्रांच पर हमारे नोट्स अवेलेबल हैं। आप कहीं से भी हमारे नोट्स ले सकते हैं। हमारे नोट्स लेने के बाद आप बाकी चीज़ें जो भी कोई भी किताब करेंगे, आपको कोई भी क्वेश्चन रहेगा, कल से मैं जो है व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर मुझे एक लेना पड़ेगा असल में। अब हर टाइम पर मैं अपने फ़ोन को दूँगा तो मैं ज़िंदा ही मर जाऊँगा, फिर उसमें थोड़ी दिक्कत होती है। तो एक टाइम लिमिट में जो है उसमें आप लोग कॉल कर सकते हैं, या व्हाट्सएप मेरे पास कर सकते हैं, कोई भी जो है जानकारी मेरे से पर्सनली जुड़ सकते हैं। तो यूट्यूब पर पढ़ते हुए आपको ये दिक्कत रहती है। बिल्कुल सही आंसर कुछ लोगों ने किया है, पच्चीस और पंद्रह। इस पर मेरा कहना है, एक मिश्रण दे रखा है <clears throat> दूध और पानी का, इनका रेशो है पाँच अनुपात तीन, सोलह लीटर मिश्रण निकाला गया। 16 litres mixture was taken out, 16 litre मिश्रण निकाला गया और बाद में 16 लीटर पानी डाला गया, जिससे अनुपात तीन अनुपात पाँच हो गया। इस क्वेश्चन को सीखने के लिए आप थोड़ी सी एक छोटी सी बात समझिए कि हम लोग 10 लीटर चाय बनाते हैं और 10 लीटर चाय बनाने के बाद इसमें से 3 लीटर चाय निकाल लेते हैं। तो चाय 3 लीटर निकलने के बाद जो रेस्ट हमारे पास 7 लीटर बच गई, उसमें चीनी ज़्यादा होगी या कम होगी?
जो हमने निकाल लिया, उसके ऊपर दूध ज़्यादा होगा या कम होगा? तो हर एक आदमी का जवाब इस पर रहेगा कि जिस रेशियो में पहले था उसी रेशियो में बाद में रहेगा। यहाँ पर यह रेशियो बराबर रहेगा। 16 लीटर मिश्रण निकालने के पहले और 16 लीटर मिश्रण निकालने के बाद ये रेशियो बराबर रहेगा। ये रेशियो बाद में 16 लीटर पानी डालने के बाद बदल गया, तीन अनुपात पाँच। ये दो बातें इसके ऊपर यूज़ हो रही थी, पहले वाली बात तो ये, और दूसरी बात, इसमें से दूध ना निकाला और ना डाला, इसलिए दूध बराबर रहेगा। यहाँ पर है पाँच, यहाँ पर है तीन, इसको और इसको बराबर करने के लिए पंद्रह करना पड़ेगा इनका एलसीएम। इसका पंद्रह बनाना तीन से गुना, <clears throat> ratio पूरा गुना होगा। ये पंद्रह और ये नौ, और इसको पंद्रह बनाने के लिए पंद्रह और ये पच्चीस, पाँच से गुना। थोड़ा सा दोबारा लिखता हूँ। पाँच अनुपात तीन के अनुपात में था, तीन अनुपात पाँच बन गया, सोलह लीटर पानी डाला गया। पानी डालने से पानी बदलेगा, दूध नहीं बदलेगा, दूध बराबर। इसको बराबर करने के लिए हमें पंद्रह बनाना पड़ेगा, ये पंद्रह और ये नौ और ये पंद्रह और ये पच्चीस। इस रेशो को तीन से गुणा किया इंटू थ्री, पाँच तीय पंद्रह, तीन तिया नौ। इसको गुणा पाँच किया इंटू फाइव, पाँच तीय पंद्रह, पाँच पंजे पच्चीस। तो पंद्रह और नौ चौबीस लीटर अगर मिश्रण था तो रेशो ये था, और इसका रेशो ये बनाने के लिए हमें <clears throat> नौ से पच्चीस, सोलह लीटर डालना पड़ा। सोलह ही लीटर डाल रहा था, सोलह ही डालना पड़ा, तो शुरुआत में चौबीस लीटर था। चौबीस लीटर मिश्रण तब था जब सोलह निकाल लिया गया, तो प्लस सोलह इसमें करेंगे तो चालीस लीटर शुरुआत में था, और चालीस लीटर पाँच अनुपात तीन के अनुपात में था, तो पाँच अनुपात तीन के अनुपात में अनुपातिक योग आठ, आठ से भाग करेंगे पाँच, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच तीय पंद्रह। थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है, थोड़ी सी ज्यादा बातें ध्यान करनी पड़ेंगी आपको, ये जो है सवाल आ जाएगा। हिमांशु दोरा भाई क्या रिप्लाई करूँ, आप जो पूछ रहे हैं मेरे से मैं रिप्लाई करूँ। ये क्वेश्चन मैंने करवाया था इससे पहले, दो बातें यहाँ पर लगती हैं, दो बातें दोबारा से ध्यान से सुनिए। हमारे पास एक बैग है, थ्री रेड बॉल है प्लस फोर ब्लैक बॉल है। इसके अंदर हमने टू ब्लैक बॉल और डाल दे। शुरुआत में रेड बॉल कितनी? तीन। शुरुआत में ब्लैक बॉल कितनी? दो। दो ब्लैक बॉल और डाल दी। तो बाद में रेड बॉल कितनी? देखिए, रेड बॉल ना तो हमने डाली और ना निकाली, शुरुआत में भी तीन और बाद में भी तीन। शुरुआत में ये चार, दो डाली गई तो बाद में ये छह। रेड बॉल ना डाली, ना निकाली तो बराबर रहेंगी। ब्लैक बॉल डालने से बदल गई। यही सवाल होता है ये। इस क्वेश्चन को <clears throat> बड़े ध्यान से समझने की बात है। कोई जल्दी नहीं है। दस मिनट कम लगेंगे, दस मिनट ज़्यादा लगेंगे। <clears throat> ये कह रहा है छियासठ लीटर मिश्रण है, इसमें दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात एक है। इसमें कितना पानी डाला जाए कि ये अनुपात पाँच अनुपात तीन हो जाए? देखिए, शुरुआत में पाँच अनुपात एक के अनुपात में था, पाँच अनुपात तीन के अनुपात में हो गया, छह जोड़ हो गया, छह से भाग करेंगे ग्यारह ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह एकम ग्यारह। अब पचपन को पाँच बनाना है तो गुणा ग्यारह, तीन को फिर गुणा ग्यारह तैतीस। ये ग्यारह था, ये तैतीस, बाईस जोड़ना पड़ेगा, सीधा तो ये तरीका। दूसरी बात करें, दूध पहले पाँच, बाद में पाँच, ना डाला ना निकाला बराबर। पानी पहले एक, बाद में तीन, दो डाला। अगर शुरुआत में मिश्रण छह लीटर था तो दो लीटर डाला, अगर छियासठ लीटर था तो बाईस लीटर डाला। ये छह से दो, छियासठ से बाईस, तीन से भाग करके सिमेट्री मैंने सिखा रखी होगी। एक कंसेप्ट ये है, जो चीज़ ना डाली जाएगी ना निकाली जाएगी उसकी क्वांटिटी नहीं हटेगी। प्रीतम बिश्नोई भाई तुम्हें क्या दिक्कत है बताओ, क्या नहीं आ रहा? किसी के साथ लड़ रहा है कि तुम्हें आता होगा हमें नहीं आता, जिसको नहीं आता वो बताएँ। अगली क्लास में मैं वीडियो दूँगा ज़रूर, अपना नंबर दूँगा, पर्सनल नंबर, इसमें नहीं दूँगा। दूसरा क्वेश्चन मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ, जब मिश्रण में से पहले कुछ मिश्रण निकलेगा, नंबर नेक्स्ट दे रहा हूँ क्वेश्चन, मिक्सचर का सवाल है, मिश्रण दे रखा है दूध और पानी का, दूध और पानी का अनुपात उसमें दे रखा है। ये क्वेश्चन नंबर जो है सेवेंटी कौन सा था, एटी एट था, हाँ। तैतीस लीटर मिश्रण निकाला गया और तैतीस लीटर पानी डाला गया। शुरुआत में जो भी मिश्रण था तैतीस लीटर मिश्रण निकला तो उससे रेशियो नहीं बदलेगा। इनका जो रेशियो दे रखा था वो रेशियो है छह अनुपात पांच।
इसमें 33 लीटर पानी डालने से ये अनुपात बन गया तीन अनुपात चार। देखिए, पानी डाला गया, पानी बदलेगा, दूध नहीं बदलेगा। दूध पहले था छह और अब है तीन। इसको वापिस छह बनाना पड़ेगा क्योंकि दूध ना डाला ना निकाला बराबर। तो किसी भी रेशियो को किसी भी चीज़ से भाग या गुणा करते हैं तो रेशियो नहीं बदलता। यहाँ पर ये छह, ये डबल करा गया तो ये हो गया आठ। ये शुरुआत में था छह लीटर, पाँच लीटर, ग्यारह लीटर। तो पाँच लीटर से आठ लीटर ये बनाया, तीन लीटर डाला गया। लेकिन तीन नहीं डाला गया, तैंतीस डाला गया एक्चुअली। तीन होता तो ग्यारह और तैंतीस है तो गुना ग्यारह हो गया, गुना ग्यारह करेंगे 121 लीटर। 121 लीटर मिक्सचर तब था जब 33 निकाल दिया गया। तो 33 निकालने से पहले 121 प्लस 33 एक सौ चौवन। एक सौ चौवन को अगर छह अनुपात पाँच अनुपात को ग्यारह ग्यारह से भाग करें चौदह चौदह छिक चौरासी लीटर मिल्क एंड चौदह पंजे सत्तर लीटर वाटर, ये अगर आएगा तो चौरासी दूध या सत्तर पानी, या तो दूध पूछते हैं या पानी पूछते हैं। क्वेश्चन अगर आपको नहीं आया हो तो एक बार फिर से इसको रिपीट करके देखना पूरे को। सभी टॉपिक्स धीरे धीरे हम लोग कवर करेंगे और मैं कोशिश करूँगा कि आपको पूरा मैथ्स बहुत आसान तरीके से मैं सिखा पाऊँ पूरा। कुछ लोगों को लगातार जो है इस पे जो वो रहता, भैया देखिए ये क्लास उन लोगों के लिए है जो लोग अनप्रिविलेज्ड लोग हैं, जिन लोगों के पास बहुत ज़्यादा संसाधन नहीं है। कुछ लोग एसी में बैठते हैं, भैया लाखों रुपए फ़ीस देने में उनको दिक्कत नहीं है, आराम से सारे संसाधन उनके पास है, उन लोगों को क्या ज़रूरत है यूट्यूब के ऊपर फ्री क्लास पढ़ाने की। जिन लोगों को कोई साधन नहीं मिलते हैं, जिन लोगों के पास कोई संसाधन नहीं है, वे भी चाहते हैं आगे बढ़ना और चाहिए भी बढ़ना। हमारा देश आगे तब बढ़ेगा जब वे लोग आगे बढ़ेंगे। सिर्फ़ अमीर लोगों के आगे बढ़ने से देश बढ़ता ना तो देश बढ़ चुका होता, देश बढ़ेगा गरीब लोगों के आगे बढ़ने से, जो गाँव में लोग रहते हैं, जो अलग अलग दूर दराज के क्षेत्रों में रहते हैं, उनके बढ़ने से। और आप लोगों से मेरी एक छोटी सी अपील, अगर आप लोग इन वीडियोस को उन सभी लोगों तक पहुँचा पाए तो ये धीरे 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 ये मुहिम बनेगी। एक और मैं बात आपसे डिस्कस करना चाह रहा था, हम लोग विचार कर रहे थे, सिर्फ़ इस कंपटीशन की पढ़ाई से देश का विकास उतना नहीं हो सकता, ज़रूरत है, पहुँच जाएगा, बहुत सारे लोग गरीब भी नौकरी लग जाएँगे, ये सही है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात है, बहुत सारे लोग नौकरी के रास्ते से आगे बढ़े। भारतीय एजुकेशन की शुरुआत से आज तक प्रॉब्लम रही है, भारतीय एजुकेशन ने क्लर्क पैदा कर दिए। अभी भी हरियाणा सरकार का डिसीज़न पुलिस को लेकर के है कि हरियाणा पुलिस में उन लोगों को मार्क्स मैक्सिमम मिलेंगे जिन्होंने पीएचडी कर रखी है। पीएचडी करने के बाद पुलिस में कांस्टेबल अगर लोग लगेगा और सरकार इसको प्रोत्साहित कर रही है तो मुझे ज़्यादा अच्छा सा एहसास नहीं होता। मुझे लगता है किसी टीचिंग लाइन में अगर पीएचडी वालों को प्रमोट करते तो ज़्यादा अच्छा होता, वरना उनको कहीं लेक्चरर बनाते या कहीं पर जो है डॉक्टरेट या कहीं पर जो है रीडर बनाते तो ज़्यादा अच्छा होता, बजाय इसके कि उनको मुँह में एक सीटी पकड़ा करके और चौक पर खड़ा कर देंगे और चौक पर खड़े करके वे जो ट्रैफ़िक को आगे बढ़ाएँगे पीएचडी। यहाँ पर जो नेम प्लेट लिखी जाएगी, डॉक्टर कप्तान सिंह मलिक, कांस्टेबल। ये थोड़ा सा अच्छा मुझे नहीं लग रहा। राय में ये चाह रहा था आप लोगों से डिस्कस करना कि जो बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, जैसे जो बच्चे हमारे तक पहुँचते हैं उनको भिन्न नहीं आ रही, उनको प्रतिशत नहीं आ रहा, दशमलव भिन्न नहीं आ रही, बारहवीं क्लास तक पढ़ पढ़ करके पहुँच रहे हैं हमारे पास, बहुत बुरा हाल एजुकेशन का मुझे लगता है। तो स्कूली एजुकेशन पर क्या हम कुछ वीडियोस डालें जो कंपटीशन की पढ़ाई में भी कामयाब होंगे, बिल्कुल काम आएँगे और उन बच्चों के भी काम आएँगे। अगर आप लोगों के कमेंट्स कुछ रहेंगे ना तो इसके ऊपर अगर आप लोग महसूस करते हैं, सिक्स्थ क्लास है, सेवंथ है, एट्थ है, नाइन्थ है, टेंथ है, उसमें ना सिर्फ़ मैथ्स बल्कि सभी टीचर्स थोड़ा थोड़ा टाइम सभी देखिए, बहुत बिज़ी शेड्यूल में से हम लोग जो है धीरे धीरे कर रहे हैं। हम इसको दोबारा से करने के प्रयास में है कि सभी टीचर्स यहाँ पर क्लासेस दें। आप लोगों के कमेंट्स जितने भी हैं, इन क्लासेस को मैं जो है जाने के बाद मैं सभी नहीं पढ़ पाया, मैं इनको करवाऊँगा। और सभी टीचर साइंस की क्लास, इंग्लिश की क्लास, रीजनिंग की क्लास, जीके की क्लास, नेशनल जीके की, हरियाणा जीके की, राजस्थान जीके की और मैथ्स की क्लास, ये तो चल ही रही है। इनके साथ कुछ कुछ टाइम निकाल करके, जैसे हफ़्ते में दो क्लास भी अगर हम दे पाए तो थोड़े से दिनों में ही हम सभी टॉपिक्स को इतना इजी करके बच्चों को समझाएँगे कि फिर हमारे पास पहुँचने वाले बच्चे ये नहीं कहेंगे कि मैथ्स मुश्किल है। जो आकर के मैक्सिमम लोग कहते हैं कि मैथ आना नहीं, नौकरी लगनी नहीं, बड़ी दिक्कत की बात है। आप बड़े आराम से पढ़िए, जो वीडियो समझ में नहीं आता एक बार फिर देखिए और इन कमेंट्स को मैं पढ़ूँगा। अगर आप लोग जो है सपोर्ट करेंगे तो ज़रूर हम चाहेंगे कि देश के विकास में जो एजुकेशन का विकास है वो हम करें और हम कर सकते हैं। चालीस साल उम्र मेरी है, कल परसों मैं विचार कर रहा था, बीस साल अभी मेरे पास है, साठ साल की उम्र में गवर्नमेंट रिटायर करती है, उतनी उम्र तक हमारे पास भी। अगर दस साल में एजुकेशन में हमने इतना काम किया है तो आने वाले बीस सालों में क्यों नहीं हम एक बहुत बेहतर भारत का निर्माण करने वाली एजुकेशन को सब लोगों तक पहुँचा पाए। टेक्नोलॉजी ने ये पॉसिबल बना दिया है, आसान बना दिया है। आप लोगों की जितनी मदद हमारे से जो है इसको हो पाएगी वो हम करेंगे और आप लोगों से भी ये सहयोग कि इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएँ, शेयर करें और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं उनको आप कमेंट्स में डालें।
अगर बच्चे सही रास्ते पर नहीं चलेंगे तो गलत रास्ते पर चलेंगे। अपराध इसलिए बढ़े हुए हैं, नशा इसलिए बढ़ा हुआ है क्योंकि इन बच्चों के सामने कोई टारगेट्स नहीं है। और स्कूली एजुकेशन ने वो टारगेट और वो सपने खो दिए। वो सपने बड़ी दिक्कत की बात हो गई, उनको दोबारा ज़िंदा करना पड़ेगा और उन युवाओं के अंदर, उन बच्चों के अंदर जो धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं, हर रोज ज़िंदगी आगे आगे बढ़ती जा रही है, उनके सामने कि भ्रष्टाचार बहुत है, देश में हालत बहुत खराब है। देखिए, हम सिर्फ़ रोते रहें या कुछ करें तो हम कुछ करने के विचार में हैं और स्कूली एजुकेशन के ऊपर काम किया जाएगा तो ये ज़रूर कल को एक बेहतर भारत का निर्माण करने में सहायक होगा। एक इसके ऊपर आपकी जो भी कमेंट्स हैं वो डालेंगे, मैं ज़रूर जाके देखूँगा थोड़ी देर के लिए। आज की क्लास में हम इतना ही डिस्कशन करते हैं। नेक्स्ट क्लास हम जो है कल करते हैं और उसमें रेशियो एंड प्रोपोर्शन आपकी जो भी प्रॉब्लम है और एजिज से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, आप मेरे को बताएँगे, कल की क्लास में उसको हम डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.